दोस्तों हिंदे फिल्म के सुपर इस्टार अभिनेता सनी देवल और अभिनेत्री अमिशा पटेल की ब्लोक बेस्टर फिल्म गदर 22 साल बाद एक बार फिर से बरे परदे परधमा के दार एंटरी करने के लिए पूरी तरह तयार है जैसे की दर्सक को फिर से मेरा हिंदुस्तान जिंदावाद था जिंदावाद है और जिंदावाद रहेगा की गोंज सुनाई देगी हलाकि फिल्म में सनी देवल और अमिशा पटेल की जोड़ी यानी तारा सिंग और सकीना की प्रेम कहानी देखने को मिलेगी हलाकि फिल्म 11 अगस्ट को सीनेमा घरों में रिलीज होगी हलाकि ऐसे में हम आपको बता दे की 22 साल का लंबा गेप के बीच फिल्म के एस्टार का लूप का फिर ज़्यादा बदल गया है हलाकि कोई और भी ज़्यादा हेंसम हो गया है तो कोई अपनी गलेमर्स अदाओ से फैंच को दिवाना बना रहा है द्रसल गेदर फिल्म की बात करे तो उस समय सनी देवल ने तारा सिंग के किरेदार से सभी को इंप्रेस किया था हलाकि उनकी लुप को धर्सक ने काफिर ज़्यादा पसंद किया था दोस्तो द्रसल उस समय एक्टर काफि ज़्यादा यंग हुआ करते थे जैसे कि अब समय के साथ हो और भी ज़्यादा हिंशम हो गए है हलाकि फिलिम में सकीना का किरेदार निभाने वाली अमिशा पटेल की मा सूमियत ने हर किसी का दिल जीत लिया था हलाकि उनकी साथगी और वो बोलती आँखे आज भी लोगों को जहन में है हलाकि अब अमिशा बढ़ती उम्र के साथ साथ और भी ज़्यादा हो गई है जैसे कि सन्नी देवल के बेटे चरन जीत का किरेदार निभाने वाले उतकर्ष सर्मा उस समय का फिर छोटे और क्यूट हुआ करते थे हलाकि अब वह का फिर बड़े और हिंट्शम हो गए है हलाकि इसके बाद वो फिल्म जीनियर्स में लीड एक्टर के रूप में नजर आये हलाकि उतकर्ष ने एक इंटर्वियू में खुलासा किया था कि गदर टू का कहानी बहुत अलग और संदार है इसके अलावा फिल्म में ऐसे कई एक्टर सीन है जो दर्सक को हैरान करने वाले है हलाकि पिछले दिनों ही फिल्म के एक्टर सीन के वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल हो गए थे हलाकि गदर टू में कई नए चेहरे भी देखने को मिलेंगे जिसमें से एक चेहरा मनीस बादवा का भी है हलाकि वो सारू खान के फिल्म पठान में भी निगेटिव किर्यादार में दिखे थे हलाकि वो सन्नी डिवल के फिल्म का हिस्सा है लेकिन यह का नफर्म नहीं किया गया है कि वो निगेटिव किरयादार में दिखेंगे हलाकि बताया जा रहा है कि वो इस फिलिम के लिए उन्होंने 40 लाख रुपे चार्ज किये है दोस्तो दरसल गदर टू पूरे 22 साल बाद सिनिमा घरों में रिलीज होगी हलाकि गदर टू में इस बार काफिर कुछ नए दरसकों को देखने को मिलेगा हलाकि लेकिन आप तीन चहरे को यकीन मिस करने वाले हैं हलाकि सबसे पहले बात करते हैं अमरेश पूरी की हलाकि एक्टर ने मूवी में सकीना के पिता असर्भ अली का क्रियादार निभाया था हलाकि 12 जन्वरी साल 2005 को एक्टर का निर्धन हो गया था हलाकि मेडिया रिपोटर्स की माने तो बटवारे के दोर में तारा सिंग और सकीना की एक प्रेम कहानी थी हलाकि सिक्वल में निर्माता 24 साल की छलांग लगा रहे हैं क्योंकि इस बार कहानी भारत आओ पकिस्तान के बीच 1971 के यूद के समय को दरसाएगी हलाकि पिछले बार तारा सिंग गदर में सकीना को वापस लाने के लिए पकिस्तान में गया था हलागि इस बार वह इस लराई के बीच अपने बेटे जीत को बचाने के लिए पकिस्तान गया है